नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, आपने इकाई नौ अभ्यास और स्वाध्याय के सभी प्रश्न अपनी पक्की कॉपी में लिख लिए होंगे। आज व्याकरण लिखकर फोटो भेज रही हूँ। आप अभ्यास स्वाध्याय लिख लेने के बाद व्याकरण इसमें से देखकर लिख लेना। मैंने समानार्थी विरोधी शब्द लिखे हैं, मुहावरे के अर्थ लिखे हैं। आपको वाक्य अपने आप बनाना है, वाक्य प्रयोग करना है मुहावरों के। क्या करना है, या तो आप इकाई में से ढूंढ कर भी कर सकते हो या अपने आप नए वाक्य भी बना सकते हो। बराबर है। इकाई नौ पूरा होने के बाद आपको पुनरावर्तन दो अपने आप अपनी पक्की कॉपी में लिखना है। आज पहले समझ लेते हैं कैसे लिखना है, फिर आप अपने आप लिखना। बराबर है। प्रश्न एक है, निम्नलिखित परिच्छेद पढ़िए और इस विषय पर अपने साथियों से पूछने के लिए तीन प्रश्न बनाइए। आपको क्या करना है, तो <clears throat> पहला प्रश्न लिखना है, परिच्छेद लिखना है और उसमें से तीन प्रश्न निकालकर उत्तर सहित प्रश्न लिखने हैं। प्रश्न भी लिखने हैं और उत्तर भी लिखने हैं। बराबर है। प्रश्न दो, नीचे दिए गए शब्दों में से संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण पहचान कर वर्गीकृत कीजिए और उनका वाक्य प्रयोग कीजिए। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले सूचना लिखनी है, इन सभी शब्दों को लिखना है, फिर एक कोष्टक बनाना है। कोष्टक में तीन भाग करने हैं, संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण। इन शब्दों में से जो संज्ञा में आता है वह संज्ञा में लिखना है, सर्वनाम में आता है उसे सर्वनाम में लिखना है और जो विशेषण है उसे विशेषण में लिखना है। फिर इन सभी शब्दों को एक एक वाक्य में लिखना है, यानी कि वाक्य प्रयोग करना है। पहले कोष्टक बनाकर सभी को वर्गीकृत करना है और बाद में नीचे सभी शब्दों के एक एक वाक्य लिखने हैं। दूसरा प्रश्न इस तरह लिखना है। अब प्रश्न तीन, दिए गए शब्दों को सही स्थान पर रखिए, यानी कि आपको जो शब्द दिए गए हैं उन शब्दों को नीचे छह खाली जगह भरने के लिए दी गई है रिक्त स्थानों में, उन शब्दों को योग्य स्थान पर आपको लिखना है। आप अपने आप ही लिखना, बराबर है। अब प्रश्न चार, मौखिक उत्तर दीजिए। आपको मौखिक नहीं, लिखित में उत्तर लिखने हैं, समझने हैं। सभी उत्तर आप अपने आप ही लिखोगे, बराबर है। बड़े बड़े प्रश्नों के उत्तर है, एक दो वाक्य में उत्तर नहीं लिखने हैं। तो पहला प्रश्न है, आपके परिवार में से आपको कौन सबसे ज़्यादा पसंद है, क्यों? आपको सबसे ज़्यादा कौन पसंद है, सभी का नहीं लिखना है, कोई एक व्यक्ति का लिखना है और क्यों पसंद है इसके कारण लिखने हैं, बराबर है। एक दो एक दो वाक्य में ये प्रश्न का उत्तर नहीं लिखना है, जरा बड़ा उत्तर लिखना है। प्रश्न दो, आपके गांव शहर के बारे में दस बारह वाक्य बोलिए। हमारा गांव नहीं है, शहर है।
हाँ? तो हमें अपने गोंडल के बारे में दस बारह वाक्य लिखने हैं, यानी कि छोटा सा निबंध हम लिख सकेंगे। वह भी आपको अपने आप लिखना है। हमारा गांव का नाम क्या है, कैसा है, कहाँ है, बराबर है। गांव में कौन कौन से स्थान देखने लायक है, गांव के लोग किस प्रकार से रहते हैं, गांव में त्योहार आदि कैसे मनाते हैं, बराबर है, आदि सब लिखना है। फिर प्रश्न तीन, आपको पसंद हो ऐसी फिल्म का नाम बताकर संक्षेप में कहानी बताइए। तो आपको क्या करना है, आपको कौन सी फिल्म पसंद है उस फिल्म का नाम लिखना है और उसकी कहानी क्या है। यह कहानी आपको संक्षेप में, बहुत बड़ी नहीं, दस बारह वाक्य में उस कहानी को आपको लिखना है, बराबर है। प्रश्न चार, यदि सूरज न निकले तो क्या होगा? कौन कौन सी मुसीबत हो हो सकती है सूरज न निकले तो? सूरज है तभी तो जीवन है, हमें पता है। सूरज के कारण ही ऋतुएं होती है, बारिश होती है, पेड़ पौधे उगते हैं, हम जी सकते हैं आदि सब कुछ। अगर सूरज न निकले तो क्या क्या होगा, किस किस को मुसीबत होगी, क्या क्या मुसीबत होगी आदि सब आपको जरा विस्तार से लिखना है, दो तीन वाक्य में नहीं, इससे भी बड़ा, बराबर है। प्रश्न पाँच, यदि आप गांव के सरपंच होते तो, गांव के सरपंच होते तो आप अपने गांव के लिए क्या करना चाहते थे, यह सब आपको लिखना है। आपको गांव की स्थिति का जरा सा अंदाजा होना चाहिए, तभी आप लिख सकते हो कि गांव में कौन-कौन सी मुसीबत हो सकती है, गांव में रहने की कौन-कौन सी तकलीफ हो सकती है। अगर आप सरपंच हैं तो गांव को इस तकलीफों से मुक्त कराने के लिए आप क्या-क्या कर सकते हो, यह सब आपको लिखना है कि मैं अगर गांव में रहता हूँ तो, अगर गांव का सरपंच हूँ तो मुझे ये सब करना है, गांव को इस तरह आगे बढ़ाना है, गांव छोड़कर शहर में नहीं भाग जाना है, गांव का विकास करना है, किस तरह विकास करना है, गांव के लोगों की तकलीफों को किस तरह दूर करना है, यह सब आपको लिखना है, बराबर है। प्रश्न चार के पांच प्रश्न आपको अपने आप लिखने हैं। तो आपको क्या करना है गृह कार्य में, इकाई नौ के व्याकरण को लिखना है, फिर पुनरावर्तन दो, सभी प्रश्न और उसके उत्तर पूरी तरह से अपनी पक्की कॉपी में लिखना है।